अब हम लो जा रहे हैं बिर्यानी बनाने की लिए तो इसमें अब तेल डाल देते हैं हम दो सरसल तिल के यूज़ करेंगे अब तेल देखें के क्यों और करना चीए यह हम लोग जो मारी नेकेड्ड मटन था वुसका हम डाल देते हैं हैं तो आएगा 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 आख मुचन को पखाना जरूरी है कि नहीं पखेगा तो दम लगाते समझी आगे कि यह देखे हैं हमारा मटन कितना सुन्दर दिख रहा है इसको पकाई यह और इसमें नमक एड़ कर देते हैं अगी चावल पकाईंगे तो चावल के लिए लगसा हम लोग नमक कभी इसमें डाल देंगे कि 70% चावल को पकाना पड़ेगा इतना sufficient होगा और मटन को मैं डख डख के पका रहा हूं ताती जल्दी से पग जाए यह देखें इतना पानी छोड़ चुका है कि अधर हम लोग प्याज प्राइब कर रहे हैं जब हम लोग उसमें चावल डालेंगे ना लेयर वाई लेयर तो इस प्याज स्पारिा व्हाए हम लोग उसमें मस्तु नहरा ब्रांड डालेंगे हैं कि रखना को प्याज होने के डिशान में के आ गया है हम लूग मसाले को थोड़ा सा घडह करने के लिए पयाज का शतेवा पानी खौल चुका है इसमें लोग चावल डालेंगे नमक डाल रही है स्वाद के लिए और कुछ खड़े मसीले हल्का सा नीबू और घी हमारा मटन मस्त पक शुका है इसमारा राइस भी 70% पक शुका है अब हम लोग इसको लेयर बना में स्टार्ट करेंगे यह फूड कलर कटी वी धनिया पत्ती अब याज जो हम लोग फ्राई किये थे अब अब बिर्यानी मसाला हम लोग इसमें डाल रहा है जो बचा हुआ था यह एक लेयर रेटीर होगी है अब सेकंड लेयर हम बाएंगे चलो डाले सेकंड लेयर करो यह फूड तलर अमनों फिर से डाल रहे हैं अब बिर्यानी मसाला कियोडा वाटर अब हम लोग इसमें लास्ट मैड कर रहेंगी अब इसको ढख करके अब इसको ढख करके हम लगभा 20 मिनट के लिए मैं इभर तवा गरम करके रखा हूं क्योंकि हम लोग फीपर में बनाया है तो डारेट आंच से खराफ को सकता है इसके तवे अब पकेगा फाइनले अब हम इसको ढख रहें पकने के बाद दिखाते हैं कैसा यह रहा फाइनली हनो का बियानी बनके रेडी अब इसको मिला देते हैं मतन दाम बियानी देखते हैं कैसा बना हुगा फर्स्ट टाइम बना है ना इन वहों इन हो अब आप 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 बना है व केंश भी इॉआ आप झाल झाल